Hi everyone, welcome to Sarika Kumar recipes channel. आज मैं आपके साथ walnut fudge lolipops की Recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत ही इजी और टेस्टी Recipe है। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप walnuts लिए हैं, साथ ही one pinch salt, one fourth cup cocoa powder, half cup condensed milk, one fourth cup desi ghee, one teaspoon vanilla essence. सबसे पहले हमने जो walnuts हैं उनको रोस्ट कर लेना है। हल्का सा इस तरह से कढ़ाई में रोस्ट कर लेंगे और इसको अलग रख देंगे। अब सेम कढ़ाई में हम डालेंगे Condensed Milk और साथ ही हम डाल देंगे coco powder. जितना हमने Condensed Milk लिया है उससे हाफ क्वांटिटी में हमने coco powder लेना है और अच्छे से इन दोनों चीज़ों को मिक्स करना है। गैस की फ्लेम हम लो रखेंगे और बिल्कुल भी इस पर लम्स नहीं होने रहने चाहिए। बहुत अच्छे से हम Condensed Milk और coco powder को मिक्स कर लेंगे और देखिए लगातार इसको चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हल्का सा ये इसमें कलर भी आ गया है, शाइन आ गया है। अब इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप desi ghee. आप चाहें तो अनसॉल्टेड बटर भी डाल सकते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मीठा खाना है तो आप इसमें वन टेबलस्पून शुगर भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर और इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है, अच्छे से चलाते रहना है और गैस की फ्लेम लो रहेगी। पूरी जो Recipe है ये लो फ्लेम पर ही हमने बनानी है और तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से कंबाइन करना है। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून Vanilla essence और वन pinch salt और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जब भी हम कुछ मीठा बना रहे होते हैं तो उसमें अगर हम एक चुटकी सॉल्ट डाल देते हैं तो उसका जो टेस्ट है वो बहुत एनहांस हो जाता है। देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं काफ़ी ये जो मिक्सचर है वो रेडी रख रहा लग रहा है। अब इसमें डाल देंगे थोड़े से walnuts और अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए मिक्सचर जो है वो कढ़ाई से छूट गया है, कढ़ाई को छोड़ रहा है ये, तो it means ये बिल्कुल रेडी है। अब इसको सेट कर लेते हैं। एक ग्रीस्ड पैन में मैंने इस तरह से इसको डाल दिया है और थोड़े से walnuts मैंने नीचे डाल दिए थे और इसको अब डाल देंगे और अच्छे से टैप टैप कर लेंगे ताकि ये अच्छे से स्मूथ जो है वो बन जाए। और ऊपर से देखिए थोड़े से walnuts और डालेंगे और एक स्पून लेकर उसको इस तरह से अच्छे से प्रेस कर देंगे और इसको हमने सेट करने के लिए रख देना है लगभग एक घंटा फ्रिज में।
और देखिए अभी अच्छे से सेट लग रहा है। अब इसको एक नाइफ़ से हम चारों तरफ से हटा देंगे और देखिए इसको इस तरह से निकाल लेते हैं और एक ही केक के शेप में हमें मिल जाएगा। और आप चाहें तो इसको इस तरह से पीसेस में कट करके सर्व कर सकते हैं। देखिए इस तरह से पीसेस में काट के आप सर्व कर सकते हैं और इसे आप वैनिला आइसक्रीम के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया लगता है। अब इसको और भी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं इसको दे रही हूँ लॉलीपॉप्स की शेप। तो इस तरह से इस तरह से इसकी बॉल्स बना लेंगे और एक जो ice cream sticks होती हैं उसमें इस तरह से इसको एक लॉलीपॉप की शेप दे देंगे। देखिए इस तरह से। और अब इसको हम गार्निश कर देंगे थोड़े से walnuts के साथ। और देखिए रेडी है हमारे walnut fudge lolipops. बहुत ही सुंदर लग रहे हैं देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो मिलती हूँ ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। Thank you.